हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आपके अपने YouTube channel Akhilshiksha91 में। दोस्तों, हिंदी भाषा और शिक्षण शास्त्र से पंद्रह क्वेश्चन आपके सीटेट में पूछे जाते हैं और अन्य स्टेट से संबंधित जो भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं पेडागोजी से, वो इसी तरीके से पूछे जाते हैं। पंद्रह तो आपके गद्य और पद्य से मिला करके पूछ लिए जाते हैं, तो दस दस क्वेश्चन का ये सीरीज रहेगा। तो सबसे पहला यहाँ क्वेश्चन देखते हैं मित्रों, दिया है कि शिक्षकों को पाठ के विकास के साथ साथ बीच में उपयुक्त प्रश्न पूछते रहना चाहिए, यानी क्या आप इस बात से सहमत हैं? तो ये ऑप्शन कह रहा है सदैव नहीं, बी कह रहा है असहमत है, सी कह रहा है निश्चित सॉरी अनिश्चित, और डी कह रहा है सहमत। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सहमत है। जी हाँ, क्योंकि अगर आप बीच बीच में क्वेश्चन पूछेंगे नहीं तो कैसे आपको पता लगेगा कि बच्चा सीख रहा है या नहीं सीख रहा है, ठीक है। दूसरा है शिक्षण सूत्रों, सिद्धांतों, विधियों, प्रविधियों, युक्तियों, साधनों का ज्ञान किसके अंतर्गत होना अनिवार्य है? पाठ्य वस्तु में, बी कह रहा है पाठ्य योजना निर्माण में, सी कह रहा है प्रशिक्षार्थी में, और डी कह रहा है अधिगमकर्ता में। देखिए यहाँ सी और डी ये तो बिल्कुल गलत है, क्योंकि दोनों सीखने वाले हैं, प्रशिक्षार्थी और अधिगमकर्ता ये दोनों सीख रहे हैं। पाठ्यवस्तु और पाठ्य योजना निर्माण, इन दोनों में से आपको ढूंढना है। चलिए, तो इसका जो राइट आंसर वो है ऑप्शन नंबर बी, पाठ्य योजना निर्माण में, ठीक है। यानी शिक्षण सूत्रों, सिद्धांतों, विधियों, प्रविधियों, युक्तियों, साधनों का ज्ञान किसके अंतर्गत आता है? तो पाठ्य योजना निर्माण के अंतर्गत आता है। चलिए तीसरा है, तीसरा क्वेश्चन कह रहा है कि भाषा शिक्षण में अद्यतन सामग्री के प्रयोग का लक्ष्य है। तो आपको बताना कि कौन सा वो लक्ष्य है। ए कह रहा है पाठ्यवस्तु पाठ्यवस्तु में स्पष्टता लाना, बी कह रहा है शिक्षक के ज्ञान में स्पष्टता लाना, सी कह रहा है बालकों के भाव को उत्प्रेरित करना, और डी कह रहा है भाषा शिक्षण में योगदान करना। तो जो इसका राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी, बालकों के भाव को उत्प्रेरित करना, जिससे वह और अच्छी तरीके से सीख सके। चलिए चौथा है भाषा शिक्षण में पहले वाक्यों का ज्ञान फिर अक्षरों का ज्ञान कराने हेतु किस शिक्षण सूत्रों को अपनाना आवश्यक है। देखिए यहाँ चार शिक्षण सूत्र दिया हुआ है, लेकिन इसमें से जो बी है अनुभूत से युक्तियुक्त की ओर, तो ये गलत है, कोई शिक्षण सूत्र नहीं है। तो जो इसका राइट आंसर है उसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, यानी पूर्ण से अंश की ओर। आप पहले उसको शब्द सिखाएंगे, आ से अनार, आ से आम, उसके बाद आप बताएंगे देखिए एस से अनार होता है तो ए तब अक्षर की ज्ञान कराएंगे, ठीक है, वर्णों का ज्ञान कराएंगे, यानी पूर्ण से अंश की ओर आप लेकर चलेंगे। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी है। चलिए पांचवा है, वे सभी साधन जिन्हें सुनकर बालक पाठ को सरलता एवं शीघ्रता से सीख सके कहलाते हैं। तो देखिए दृश्य श्रव्य साधन साधन जो है ये कह रहा है, तो इसमें देखना और सुनना दोनों आ जाता है, तो इस हिसाब से तो ये गलत है। बी है कि श्रव्य साधन, देखिए यही सही है, श्रव्य यानी जो सुन करके, केवल यहाँ सुनने की बात कह रहा है क्वेश्चन आपका, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा यही हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। बाकी ये देखिए केवल यहाँ देखने की तो बात हो नहीं रही है, देखने और सुनने की भी बात नहीं हो रही है, केवल सुनने की बात हो रही है, तो ऑप्शन नंबर बी ये आ जाएगा। तो ध्यान से क्वेश्चन को करना है आपको। सी है, आयोजित शैक्षिक एवं सह शैक्षिक कार्यों में हिंदी शिक्षक को मार्गदर्शन देना चाहिए। तो किसका देना चाहिए भाई? अशुद्ध उच्चारण निवारण संबंधित ये भी तो करना चाहिए, व्याकरण नियमों का भी करना चाहिए और साहित्यिक पक्ष संबंधित भी करना चाहिए, इसलिए इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यह सभी। चलिए अगला है, व्यक्ति भिन्नता आधारित है, तो किस पर आधारित है? दार्शनिक सिद्धांत पर आधारित है या फिर मनोवैज्ञानिक सिद्धांत पर या सामाजिक सिद्धांत पर या डी कह रहा है राजनीतिक सिद्धांत पर। तो व्यक्ति भिन्नता किस पर आधारित होती है? तो वह होती है मनोवैज्ञानिक सिद्धांत पर, इसका बी ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए आठवां है, सामान्य शिक्षण में अध्यापक एवं कालांश में अनेक का प्रयोग करता है, यानी सामान्य शिक्षण में अध्यापक एक कालांश में अनेक का प्रयोग करता है, तो किसका प्रयोग करता है? तो कौशलों का प्रयोग करता है, यानी अनेक कौशलों का प्रयोग करके वह शिक्षण कार्य करता है, इसलिए इसका राइट आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। तो इसी तरीके से क्वेश्चन पूछे जाते हैं प्राइमरी लेवल में, तो आपको ध्यान देकर के चलना है। चलिए नौवां नंबर है, खेल द्वारा शिक्षण विधि के अंतर्गत माध्यमिक कक्षाओं हेतु उपयोगी विधि है। अब देखिए यहाँ माध्यमिक की बात आ रहा है तो आपको समझना है, तो प्राइमरी की बात हो नहीं रही है, माध्यमिक कक्षाओं की बात हो रही है तो इसमें बच्चे बड़े होते हैं, तो बड़े बच्चों में क्या सही होना चाहिए? वाद विवाद प्रतियोगिता, ठीक है, किसका? वाद विवाद प्रतियोगिता का, तो ये आपको ध्यान रहे, ऑप्शन नंबर सी यहाँ राइट हो जाएगा। अगर प्राइमरी की बात करें प्राइमरी लेवल पे तो ये ऑप्शन आपका गलत जाता। चलिए दसवां और लास्ट क्वेश्चन है, किस शिक्षण विधि में कल्पना शक्ति का विकास करने वाले मनोरंजक खेलों को स्थान दिया गया है? तो इसका राइट आंसर है बालोद्यान पद्धति, यानी इसमें मनोरंजक खेलों को स्थान जो दिया गया अगर पूछा जाए और उनके कल्पना शक्ति का जो विकास होता है तो वो बालोद्यान पद्धति से ही होता है, यानी उनकी सोच में वृद्धि होती है, वो कल्पनाशील होते हैं। तो ये था दस महत्वपूर्ण क्वेश्चंस। वीडियो पसंद आया तो लाइक शेयर करना ना भूलें। अगर चैनल पे पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।